इटावा में पुलिस इन दिनों एक्शन मोड में है। पिछले दो दिनों में तीसरी बार पुलिस की बदमाशों से मुठभेड़ हो गई। जानकारी के अनुसार पुलिस थाना चौबिया क्षेत्र के अंतर्गत राहिन गांव में वाहन चेकिंग कर रही थी। इस दौरान पुलिस को देखकर कार सवार बदमाश ने भागने की कोशिश की। वहीं बदमाश को भागता देख पुलिस ने उनका पीछा किया तो बदमाश ने टीम पर फायरिंग कर दी, जिसके बाद पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए फायरिंग की, जिसमें एक बदमाश घायल हो गया। पुलिस ने घायल बदमाश के पास से एक कार, चोरी की सरकारी राइफल के साथ कई हथियार बरामद किए हैं।
चेकिंग के दौरान वहाँ से एक गाड़ी निकली जिसमें कुछ बदमाश थे। बदमाशों को रोका गया। उन्होंने बच, बचते बचाते अपनी गाड़ी को बचाते हुए भाग लिए। भागने पर वो सैफई की तरफ नहर मार्ग से भागे। वहाँ पे जब इनको भी सूचना दी गई, एसओजी टीम को सेट से सूचना दी गई कि पहुँचे वहाँ सब लोग, तो इन्होंने आगे से जाके उसको घेरा और पीछे से चौबिया थाना का फोर्स गया और राइन राइन पुल के आसपास इन्होंने घेर लिया उसको। उनको पहले तो बताया गया कि रुकिए, जब वो नहीं रुके तो फायरिंग की गई। फायरिंग के दौरान जब वो देखे कि घिर गए हैं तो उतर के गाड़ी से फायर करते हुए वो खेतों की तरफ भागे और उसी दौरान जब उनको घेरा गया था तो फायर किया गया तो एक बदमाश को गोली लगी है। असलाहा भी काफ़ी बरामद हुए हैं।
फिलहाल पुलिस गिरफ्तार बदमाश के आपराधिक इतिहास को खंगालने में जुटी है। वहीं पुलिस का दावा है कि जल्द ही गिरफ्तार बदमाश के अन्य साथियों की भी गिरफ्तारी कर ली जाएगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए इटावा से अरविंद कुमार की रिपोर्ट।